नमस्कार दोस्तों, आपका माई स्वेस्टो चैनल पे स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि कैसे Adani group के शेयर्स क्रैश हुए, रिकवरी हुई और sucheta dalal की नई बुक की रिलीज के बारे में भी हम बात करेंगे कि ये मैटर उससे रिलेटेड तो नहीं है। sucheta dalal का नाम जिन लोगों को नहीं पता है वो प्लीज़ या तो गूगल से सर्च कर लें या फिर स्कैम 92 वेब सीरीज़ आई थी जो जाके अच्छे से देख लें। स्कैम 92 का थीम था हर्षद मेहता का घोटाला, जिसमें बहुत कम टाइम में बहुत ज़्यादा पैसा कमा लिया था। ये पैसे उन्होंने कैसे कमाया था, इस पर ब्रेकिंग स्टोरी बनाई थी sucheta dalal ने, जो टाइम्स ऑफ इंडिया में पब्लिश होने के बाद पूरा मैटर गवर्नमेंट के नज़र में आया और फिर जाके रेगुलेटरी एक्शन लिए गए। ये स्कैम मेरा आज की वीडियो का टॉपिक नहीं है। आज मैं बात करूंगा एक नए केस के बारे में जिसका स्टार्ट भी sucheta dalal के एक ट्वीट से हुआ था, ऐसा लोगों का कहना है। हालांकि इसमें दोनों तरफ का व्यूज़ मैं बोलूँगा, मेरा काम किसी का साइड लेना नहीं है, मगर जो हुआ उसको सही तरीके से आपके सामने रखना है ताकि इन्वेस्टर्स को हर एक ब्रेकिंग खबर का सच और डिटेल्स पता चल जाए। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन को भी प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि बिना उसके मेरा कोई भी नया वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंच पाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले जो trader free demat and trading account open करना चाहते हैं उनके लिए 5 सेकंड्स के लिए इंपॉर्टेंट मैसेज।
AngelBroking में अपना फ्री डीमैट अकाउंट खोलने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे अभी क्लिक करें और अपना फ्री डीमैट अकाउंट आज ही ओपन करें।
तो क्या है केस? पूरा मामला sucheta dalal के ट्वीट से शुरू हुआ था। जैसा आप देख सकते हैं, इसको बहुत बार रीट्वीट करा गया। ये एक वायरल ट्वीट बन गया था जिसमें फेमस लॉयर और यूनियन मिनिस्टर सुब्रमण्यम स्वामी को भी टैग किया गया था। इस ट्वीट पे किसी का नाम नहीं था, कोई भी कंपनी का नाम नहीं था, खाली ये कहा गया कि किसी एक बिजनेस हाउस के शेयर्स के साथ operator प्ले किया जा रहा है जिसके इन्वेस्टर्स फॉरेन एंटिटीज हैं और जिसको कोई सही हिसाब नहीं मिल पा रहा है। 12 जून के ट्वीट के बाद 14 जून को ईटी में एक न्यूज़ पब्लिश हुई कि NSDL की तरफ से फिर अचानक एक्शन लिया गया था जब Adani group के 3 FPI फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स के अकाउंट को फ्रीज कर दिया गया।
आपकी जानकारी के लिए हम बता दें कि इन तीन कंपनीज ने Adani group के चार लिस्टेड कंपनी में 43,500 करोड़ से भी ऊपर का इन्वेस्टमेंट किया है। जैसे ही ये news आया, उस ट्वीट के बाद इन्वेस्टर्स काफ़ी घबरा गए और Adani group के शेयर्स में भारी गिरावट देखी गई। 14 जून को आज ही Adani group का क्लैरिफिकेशन भी सामने आया। इस क्लैरिफिकेशन में साफ-साफ लिखा है कि ये आर्टिकल गलत सूचनाओं पर आधारित है और उन्होंने आरोप भी लगाया है कि इन्वेस्टर कम्युनिटी को जानबूझकर मिसलीड किया गया है। अब असली सवाल उठता है कि सुचेता जैसी बड़ी जर्नलिस्ट को पब्लिकली ऐसा ट्वीट क्यों करना पड़ा? इसके पीछे की सच्चाई क्या है? ईटी और अडानी में कौन सच बोल रहा है? एक थ्योरी यह भी है कि शायद sucheta dalal ने पब्लिसिटी के लिए ऐसा किया, क्योंकि हाल फिलहाल में उनकी नई बुक 4 जून को रिलीज हुई है। उस बुक का नाम है। आप इसके बारे में क्या सोचते हैं, प्लीज़ comment करके शेयर कीजिए। Thank you so much.